डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर जिन्हें डॉक्टर वाबा साहब अम्बेटकर के नाम से भी जाना जाता है का जन्म 14 अपरेल 1891 स्वी को मद्परदेश के महू में हुआ था एक तरफ जहां डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर की जयंती को भारत में समानता दिवस और ज्यान दिवस के रूप में मनाय जाता है वहीं दूसरी तरफ ब्रिटिस कुलंबिया कनाडा में अम्बेटकर समानता दिवस के रूप में भी मनाय जाता है डॉक्टर अमबेटकर भारती समिधान के निर्माता और आजाद भारत के पहले खानून मंत्री थे बाबा साहब की पाशान एक नियाविद अर्थसास्तरी, राजनितिग और समासुधारक के रूप में रही है आज भी बाबा साहब की विचार उनके आदर्सों को दर्साते हैं और लोगों को प्रेरना देते हैं आज के इस वीडियो में हम डॉक्टर भीमराव अमबेटकर के ऐसे विचारों को सामने रखने के कोशिस करेंगे जो जिन्दगी के हर कटिंचन में आपको प्रेद करने का माद्दा रखते हैं मंदिर जाने वाले लोगों की लंबी कतारें जिस दिन पुस्तकाले की और बढ़ेगी उस दिन मेरे इस देश को महासक्ति बनने से कोई नहीं रोक सकता सफलता कभी भी पक्की नहीं होती है और असफलता भी कभी अंतिम नहीं होती है इसलिए अपनी कोशिस को तब तक जारी रखो जब तक कि आपकी जीत इतिहास ना बन जाए अगर मुझे किसी समुदाय की प्रगती मापनी हो तो उस समुदाय की महिलाओं ने क्या प्रगती हासिल की है मैं उससे मापता हूँ अगर मरने के बाद भी जीना चाहते हो तो एक काम जरूर करना पढ़ने लाइक कुछ लिख जाना या लिखने लाय कुछ कर जाना अगर आपमें गलत को गलत कहने की छमता नहीं है तो आपकी प्रतिभाव व्यार्त है अज्यानता से भै पैदा होता है भै से अंध विश्वास पैदा होता है अंध विश्वास से अंध भक्ती पैदा होती है अन्धभक्ति से आदमी का विवेक सुनने हो जाता है और जिस आदमी का विवेक सुनने हो जाता है फिर वह आदमी इंसान नहीं, मानसिक गुलाम हो जाता है इसलिए अग्यानी नहीं, ग्यानी बनो इस पूरी दुनिया में गरीब वही है, जो शिच्छित नहीं है जो इनसान जुक सकता है, वह इनसान सारी दुनिया को जुका भी सकता है जो लोग इतिहास को भूल जाते हैं, वो लोग कभी भी इतिहास नहीं बना सकते अन्याय से लड़ते हुए आपकी मौत हो जाती है, तो आपकी आने वाली पिड़ियां उसका बदला जरूर लेंगी अगर अन्याय सहते हुए आपकी मौत हो जाती है, तो आपकी आने वाली पिड़ियां भी गुलाम बनी रहेंगी अपनी जोपड़ी में राज करना दूसरे लोगों के महलों में गुलामी करने से कई गुना अच्छा है हमारे देश के समिधान में मतदान का अधिकार एक ऐसी ताकत है जो किसी ब्रहमास्त से कहीं अधित ताकत रखता है मैं ऐसे धर्म को मानता हूँ जो स्वतंदरता, समानता और भाईचारा सिखाए जो धर्म जन्म से एक को स्रेश्ट और दूसरे को नीच बनाए रखे वह धर्म नहीं है वह गुलाम बनाए रखने का सड़े अंत्र है समाज में अनपढ़ लोग हैं, ये हमारे समाज की समस्या नहीं है लेकिन जब समाज के पढ़े लिखे लोग भी गलत बातों का समर्थन करने लगते हैं और गलत को सही दिखाने के लिए अपनी बुद्धी का उप्योग करते हैं, यही हमारे समाज की समस्या है मेरी प्रसंसा और जैजैकार करने से अच्छा है मेरे दिखाए हुए मार्क पर चलो समिधान केवल वकीलों का दस्तावेज नहीं है बलकि यह जीवन जीवने का एक माध्यम है जिसे अपने दुखों से मुक्ति चाहिए उसे लड़ना होगा और जिसे लड़ना है उसे सबसे पहले अच्छे से पढ़ना होगा क्योंकि ग्यान के बिना लड़ने गए तो आपकी हर निश्चित है मैं समझता हूँ कि कोई समिधान चाहे कितना अच्छा हो वह बुरा साबित हो सकता है यदि उसका अनुसरन करने वाले लोग बुरे हो एक समिधान चाहे जितना बुरा हो वह अच्छा साबित हो सकता है यदि उसका पालन करने वाले लोग अच्छे हो झाल